नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे glaxosmithkline कंपनी के बारे में। इस कंपनी का डिटेल एनालिसिस करेंगे। एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इसी में देखेंगे कि ये जो स्टॉक अभी जिस हिसाब से आज के दिन में परफॉर्मेंस दे रहा है और आज के दिन में बिल्कुल 52 वीक लो के पास में ऑलरेडी आ चुका है और इस स्टॉक में हमें क्या इन्वेस्ट करना चाहिए या तो फिर अवॉइड करना चाहिए और आज ये स्टॉक को मैंने क्यों पिक किया उसके पीछे का रीजन भी है। बहुत सारा पैरामीटर है फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़बरदस्त तरीके से गेन भी आपको मिल सकता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप आखिर तक जरूर इसमें बने रहना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पर विजिट किए हैं चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो विदाउट वेस्टिंग टाइम। फ्रेंड्स, इससे पहले यहाँ पे सीडीएसएल का स्टॉक का भी एनालिसिस किया हुआ है, वो जाके जरूर देख सकते हैं। देखिए, जब भी स्टॉक बताता हूँ ना, जो क्वालिटी स्टॉक हम अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, कभी-कभी हमारा पेशेंस खो जाता है, हम उस टाइम पे सेल करके निकल जाते हैं। मैंने कुछ दिन पहले मैंने आपको वीडियो बनाया था, उस टाइम पे बताया था कि एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है जो कि यहाँ पे आप आगे देख सकते हैं, जो कि बजाज फाइनेंस फिनसर्व कंपनी के बारे में। देखिए आज के दिन में क्या परफॉर्मेंस दे रहा है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो बढ़िया बढ़िया स्टॉक है ना, तो उसको आपको टाइमली अपना पोर्टफोलियो में कंसिडर करना चाहिए। अगर कंसिडर करने के बाद में अगर थोड़ा सा कंसोलिडेशन चलता है या तो फिर गिरावट होता है, उस टाइम पे होल्ड करने का सिवा और हमारे पास में ऐसा कुछ उपाय भी नहीं है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ग्लैक्सो कंपनी के बारे में, तो यहाँ पे देखिए आज के दिन में कंपनी का जो स्टॉक है two point zero four percentage का यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है, जो कि ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स का गिरावट है। और आज के दिन में अगर हम बात करेंगे निफ्टी में भी करेक्शन देखने को मिला है। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक क्या इसमें है, आज के दिन में जो 71,000 क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे डिलीवरी 55,000 क्वांटिटी डिलीवरी उठाई गई, जो कि six seventy six point seven one percentage का यहाँ पे डिलीवरी आज के दिन में देखने को मिला है, ठीक है। और उसी के साथ में अगर हम देखेंगे निफ्टी में भी थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन देखने को मिला था, जो कि पॉइंट एट एट परसेंटेज का आज के दिन में निफ्टी में भी करेक्शन देखने को मिला था। तो उसी हिसाब से फ्रेंड्स इसमें क्या ऐसे क्यों इस स्टॉक को कंसिडर करना है उसका पीछे का रीजन भी मैं बताता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, जो कंपनी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे 24,000 करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। तो उसी के साथ में अगर आप स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 14 के पी पे स्टॉक चल रहा है। और उसी के साथ में अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 101 का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखने को मिल रहा है। तो उसी के साथ में अगर हम आरओसी के बारे में बात करेंगे तो 101 का यहाँ पे आरओसी देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत बढ़िया है। अगर रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करेंगे 81% का है। और सबसे बेहतरीन चीज़ है, मैं हमेशा देखता हूँ कंपनी के ऊपर डेट कितना है। कंपनी बिल्कुल जीरो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर मतलब बिल्कुल डेट भी नहीं है, लोन बिल्कुल है ही नहीं। उसी के साथ में डिविडेंड भी एक ज़बरदस्त डिविडेंड देता है, 2.05 का डिविडेंड देता है। और स्टॉक कहाँ पे है, 1936 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी भी एक 1461 पे चल रहा है, जो कि बहुत बड़ा कंसोलिडेशन में अभी भी है। और यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग देखिए 75% यहाँ पे प्रमोटर के पास में होल्डिंग है और प्रमोटर प्राइस भी जीरो देखने को मिल रहा है। तो उसी के साथ में अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे तो जून का क्वार्टरली रिजल्ट भी यहाँ पे आ चुका है। तो 745 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे 119 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बिफोर टैक्स 163 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। जून टू जून अगर कंपेयर करते हैं तो फ्लैट रहा है। अगर लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम देखते हैं यहाँ पे सोलह करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में यहाँ पे इतना ज़्यादा पॉजिटिव रिटर्न कंपनी ने बना के अभी तक नहीं दिया है, ठीक है। उसी के साथ में अगर हम बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कंपनी का पास में रिजर्व जबरदस्त है, जो कि 2494 करोड़ का कंपनी के ऊपर रिजर्व है, लेकिन कंपनी के ऊपर एक रुपए का भी यहाँ पे कर्जा नहीं है, ठीक है। ये एक बहुत बढ़िया पॉजिटिव साइन है। उसी के साथ में यहाँ पे देखिए अगर हम प्रमोटर के बारे में बात करेंगे, 75% तो प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 2% का होल्डिंग है। तो यहाँ पे एफआई अपना स्टेक में थोड़ा सा बढ़ाते जा रहे हैं, बाइंग हो रहा है। तो यहाँ पे इसके बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे डीआई के पास में टेन परसेंटेज डीआई के पास में भी हिस्सेदारी देखने को मिला है और पब्लिक के पास में यहाँ पे ट्वेल्व परसेंटेज का स्टेक देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसी बेस पे अगर इस स्टॉक में हम देखते हैं तो क्या target रह सकता है और कहाँ तक हमें इस स्टॉक में कंसिडर करना चाहिए। फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे स्टॉक एक बढ़िया सपोर्ट जोन पे चल रहा है। अगर हम बात करेंगे ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ऐसे ही देखिए किसी भी स्टॉक में आप देखिए सपोर्ट कैसे ड्रॉ करते हैं और कैसे हम रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट में आना है। प्लेलिस्ट अगर आके यहाँ पे ये वीडियो देखेंगे ना तो काफ़ी सारे वीडियो है, ये 24 वीडियो अगर देख लेंगे आपका वो डाउट क्लियर हो जाएगा, फ्रीली आप सारी चीज़ सीख सकते हैं। देखिए बार बार कोई सा स्टॉक अगर कहाँ पे आके नीचे वहाँ पे सपोर्ट लेता है तो वो एक सपोर्ट जोन बन जाता है। देखिए ये जो है ना ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के बीच में अभी भी है, ठीक है, जो कि बहुत बार स्टॉक यहाँ तक आया है, उसके बाद में यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से गया है। तो यहाँ तक अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मुझे लगता है इसमें अगर आप प्रॉफिट लेना चाहते हैं अगर swingtrade में, तो यहाँ का target आप ले लीजिए। तो यहाँ से लेके अगर स्टॉक में यहाँ पे 1900 तक अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, सीधा सीधा आपको एक थर्टी परसेंटेज, थर्टी वन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। देखिए आपका जो पहला target रहेगा मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे भी नोट कर देता हूँ। यहाँ पे जो आपका पहला target रहेगा तो यहाँ पे जो पहला target रहेगा 1910 आप पहला target लेके चल सकते हैं, ठीक है। जो आपका पहला target है तो यहाँ पे 1910 आपका पहला target आप लेके चल सकते हैं, जो कि 1910 है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला target पे आपको यहाँ पे निकलना है 1910 पे। तो यहाँ तक अगर हम प्रॉफिट देखते हैं तो 31% का आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अभी जूम कर दिया तो आपको देख, आप देख सकते हैं 31% का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिलता है और जो target है आपका 1910 तक आप लेके चलेंगे, ठीक है। तो अभी लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बॉटम की बात करेंगे मुझे लगता है यहाँ पे एक सही लेवल पे स्टॉक चल रहा है, जो कि हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है ना हमारा फेवर में है। अगर हम यहाँ पे आरएसआई के बारे में बात करेंगे, इसका आरएसआई का लेवल भी एक बार जरूर देख लीजिए। यहाँ पे 33 पे इसका आरएसआई भी चल रहा है, ठीक है। आरएसआई का लेवल भी हमने देख लिया। उसके बाद में और एक लेवल हम देखेंगे जो कि यहाँ पे मूविंग एवरेज की बात भी हम देखेंगे कि इसमें मूविंग एवरेज क्या बताता है। अगर हम मूविंग एवरेज की बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सारे मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। जो ब्लू कलर का जो लाइन है ना, ये 50 डेज का मूविंग एवरेज है, और रेड कलर का जो लाइन है 100 डे का मूविंग एवरेज है, और ब्लैक कलर का जो लाइन है 200 डे का मूविंग एवरेज है। सारे मूविंग एवरेज के नीचे भी ये स्टॉक चल रहा है। ये सारे पैरामीटर पे मुझे लगता है ये स्टॉक में आपको निवेश का देखना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा अपना स्टॉक को कंसिडर यहाँ पे अपना पोर्टफोलियो में कंसिडर करना चाहिए। और दूसरी मैं एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ये जो स्टॉक में मैं क्यों बता रहा हूँ, ये आपका पहला target मैंने बताया फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में और एक दूसरा target भी आपका आएगा। क्या दूसरा target है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप इस स्टॉक में थोड़ा सा अगर पॉजिटिविटी लेके थोड़ा सा और थोड़ा टाइम के लिए, अगर लॉन्ग टाइम के लिए अगर अगर आप इस स्टॉक में कंसिडर करते हैं तो भी एक ज़बरदस्त तरीके से आपको ये प्रॉफिट मिल सकता है, जो कि सेकंड target है। यहाँ पे सीधा सीधा यहाँ पे दिख रहा है रिवर्स हेड एंड शोल्डर, ठीक है। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड का यहाँ पे शोल्डर बन चुका है, उसके साथ में रिवर्स साइड भी बन चुका है और राइट साइड का अभी शोल्डर बन रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इस स्टॉक में अगर हम अभी आप इसमें कंसिडर करते हैं, मैं अभी वीकली चार्ट पे आपको शो करता हूँ, ठीक है। अगर इसी हिसाब से आप इस स्टॉक में थोड़ा सा अपना नजरिया बना के चलते हैं तो यहाँ पे सीधा सीधा देखिए कितना परसेंटेज का आपको गेन मिल सकता है, ठीक है। मैंने जो target बताया ऐसे नहीं बताया फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि एक ज़बरदस्त कंपनी है और कंपनी का वेबसाइट पे आप जरूर विजिट कीजिए, कंपनी बनाती क्या है और कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, इसके लिए आप यहाँ पे आके जरूर एक बार विजिट कीजिए। कंपनी एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट लिस्ट देखना है और कंपनी का लॉन्ग टर्म का ग्रोथ भी आपको देखना है। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ आपको देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है आपको अगर इसी हिसाब से ये स्टॉक में पोजीशन बना के चलते हैं, जो पहला target भी हम देख चुके हैं जो कि वहाँ पे थर्टी वन परसेंटेज का गेन मिल रहा है। और अगर हम सेकंड target की बात करेंगे तो सेकंड जो target है, तो यहाँ पे सेकंड target के लिए 2727, ठीक है, जो कि यहाँ पे मैं नोट कर लेता हूँ फ्रेंड्स, आपको इजी हो जाएगा। यहाँ पे अगर सेकंड target की बात किया जाए, देखिए सेकंड target आपका निकल करके आता है 2770 का लेवल तक आप लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो अगर वहाँ तक का अगर हम इसमें पोजीशन बना के चलते हैं 2770 तक का, तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का गेन मिलता है, देखिए यहाँ पे सीधा सीधा आपको 88 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। मुझे लगता है एक ज़बरदस्त मौका है, यहाँ पे 85 से 88 परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है। इसमें बिल्कुल एक, एक बार आपको खुद का भी एनालिसिस करना है, अगर आपको सही लगता है ये स्टॉक में आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन किसी भी स्टॉक में आपको बाय करना है उससे पहले चार पांच चीज़ जरूर आप एक बार देख लीजिए, जो कि कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो, ठीक है। कंपनी अगर डेट फ्री है, अगर लो डेट कंपनी है तो बहुत बढ़िया है। उसी के साथ में कंपनी अपने बिजनेस में का मार्केट लीडर भी रहना चाहिए, उसी के साथ में कंपनी का एक पुराना चार्ट चार्ट पैटर्न भी रहना चाहिए, ठीक है, जो कि अपसाइड चार्ट पैटर्न रहना चाहिए। उसी के साथ में देखेंगे कंपनी कितना साल पुराना है, कंपनी का 15-20 साल का ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए। ये सारा पैरामीटर देख के अगर किसी भी स्टॉक में हम अगर थोड़ा टाइम के लिए अगर कंसोलिडेशन में अगर फंस भी जाते हैं, मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी एक ग्रेट कंपनी है, तो ये स्टॉक में आप बिल्कुल अपना नजरिया बना सकते हैं। और आर ओ सी देखिए यहाँ पे 101 परसेंटेज का आर ओ सी, अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 81 परसेंटेज का यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी है। और डिविडेंड भी देखिए 2 परसेंटेज का यहाँ पे डिविडेंड भी देखने को मिल रहा है। और कंपनी एक मिड कैप कंपनी है, 2000 यहाँ पे ट्वेंटी फोर थाउजेंड करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। ये सारे पैरामीटर अगर आप देख के किसी भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, मेरे हिसाब से आपको कभी भी लॉस होने की चांसेस नहीं है। अगर किसी कुछ दिन के लिए अगर कंसोलिडेशन में रह सकता है तो हमें वहाँ पे होल्ड करने की ज़रूरत है, ठीक है। और दूसरी बात है फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे बहुत निराश होता है क्योंकि मैंने इतना बार बताने के बावजूद भी काफ़ी सारे फ्रेंड्स क्या करते हैं, पहले तो इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, जब लॉस हो जाता है उसके बाद में फिर मेरे साथ में व्हाट्सअप में कनेक्ट होते हैं। देखिए, अगर stock market में आप न्यूली इन्वेस्ट कर रहे हैं ना, तो हर एक चीज़ को सीखिए, समझिए। वो क्या करते हैं, डायरेक्टली stock market में आ जाते हैं, दस लाख रुपए लेके आ गए और उसमें चार पाँच कंपनी में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट कर दिया। किसी कंपनी में दस, किसी कंपनी में फिफ्टी थाउजेंड रुपये इन्वेस्ट किए और किसी कंपनी में पाँच लाख रुपये इन्वेस्ट किए। ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। अगर किसी भी स्टॉक को आप चूज करते हैं ना, कंपनी का पैरामीटर स्टडी कीजिए। ऐसा नहीं कि ये स्टॉक पहले से एक साल में चार सौ परसेंट रिटर्न दिया, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको नेक्स्ट, नेक्स्ट ईयर में चार सौ परसेंट का रिटर्न दे के छोड़ देगा, ये मतलब एक साल में, ऐसा बिल्कुल कभी होता नहीं है, ठीक है। और कंपनी किसी हिसाब से परफॉर्म किया है, क्यों परफॉर्म किया है, उसका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, कंपनी ने किसी हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है, वो सारा चीज़ देखना है। उसके बाद में कंपनी, ऐसा तो नहीं कि कंपनी का अच्छा सा कंसोलिडेशन के बाद में अगर हम बाय करते हैं या तो फिर करेक्शन के बाद में बाय करते हैं और मार्केट लीडर है कि नहीं है, और स्मॉल कैप का स्टॉक को आपको थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। अगर आप stock market में न्यूली एंटर किए हैं, आपको स्पेशली मैं बता रहा हूँ, स्मॉल कैप स्टॉक को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, जो कि दस हज़ार करोड़ से नीचे की कंपनी है, तो पाँच हज़ार करोड़ की नीचे की कंपनी है, तो हज़ार करोड़ की मार्केट कैप के नीचे की कंपनी, वो कंपनी को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। शुरुआत में आपको मिड कैप और लार्ज कैप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात बचा क्या, किसी भी स्टॉक में आपको ज़्यादा से ज़्यादा किसी भी स्टॉक में आपको ज़्यादा से ज़्यादा थ्री टू फाइव परसेंट का इन्वेस्टमेंट करना है, उससे ज़्यादा किसी भी स्टॉक में नहीं करना है। हमारा पोर्टफोलियो में ट्वेंटी स्टॉक रखना है। ये सारा चीज़ को आपको समझना है, सीखना है, उसके बाद में आपको लगातार कंसिस्टेंसी के साथ में swingtrade करना है या तो फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है, ज़बरदस्त पैसे बनेगा। लेकिन अगर आप शुरुआत में आप इतना बड़ा लॉस कर लेते हैं फिर बहुत बड़ा लॉस होता है, ठीक है। मेरे साथ में बहुत सारे फ्रेंड्स आते हैं, मेरे साथ में जुड़ते हैं, बाद में जब मैं उनका पोर्टफोलियो देखता हूँ मुझे कभी-कभी बहुत निराश होता है, फिर बाद में मॉडिफिकेशन करके उनका पोर्टफोलियो को मॉडिफिकेशन करना पड़ता है, ठीक है। तो लेकिन उससे पहले अगर आप stock market में न्यू है, पहले कनेक्ट हो जाइए ताकि आपका लॉस भी बच सकता है और उसमें छोटा सा प्रीमियम के साथ में आप बढ़िया से stock market में गेन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो के लिए था, तो यहाँ पे कोई मेरा बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको जो भी करना है आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लेना है, उसी बेसिस पे आपको इसमें बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में। जय हिंद।